और दोस्तों, मैं हूं MANOJ KUMAR और आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे आने वाले हैं फिल्टर लगाना। फिल्टर लगाना वो भी विदाउट mouse. Mouse का यूज करके आप तो फिल्टर बहुत लगाए हो। कैसे लगाते हो? आपको जहां पे भी करना पड़ता है वहां से आप डेटा में जाते हो और डेटा में जाने के बाद यहां से फिल्टर में जाते हैं और फिल्टर में जाने के बाद यहां से आप फिल्टर लगाते हो। ठीक है, ये तो बहुत पुरानी बात है गई जो कि आप फिल्टर करते हो, यहाँ पे आता है हटाना है आप यहाँ से हटा देते हो। लेकिन आज जो मैं बात करने वाला हूं वो बात करने वाला हूं keyboard shortcut के। मुझे mouse यूज नहीं करना, इस बटन को यूज नहीं करना है। उसके बाद जो है यहाँ पे फिल्टर लगाना है, फिल्टर को अप्लाई करना। कैसे करेंगे देखिए। उसको करने के लिए आपका जो शॉर्ट की है वो है alt plus D plus F F. Alt plus D plus F F होता है किसके लिए? आपको फिल्टर लगाने के लिए। ठीक है, देखिए mouse मैं यहाँ पे रख रहा हूँ, ठीक है, कहीं भी आप mouse रखिए और यहाँ से आप प्रेस करो ऑल्ट डी एफ एफ। क्या प्रेस करना है देखिए, मैं ऑल्ट फर्स्ट प्रेस किया, उसके बाद डी प्रेस किया, फिर एफ, फिर से एफ एफ। जैसे ही आप alt plus D F F press करोगे ऑटोमेटिक जो है फिल्टर यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। अगर इसी को हटाना है, हटाने के लिए भी सेम, सबसे पहले आप ऑल्ट प्रेस कीजिए, फिर डी प्रेस कीजिए, फिर एफ एफ। तो देखिए फिल्टर यहां से चला गया। तो ये जो है excel का फिल्टर करने का, अप्लाई करने का शॉर्ट की है। क्या है? Alt D F F. Okay, अब बात आती है बात वाली बात। वो बात क्या है, जैसे कि मुझे यहाँ पे फिल्टर करना है, यहाँ पे जो है रीजन को सेलेक्ट करना है। तो रीजन सेलेक्ट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये एरो को जो है डाउन, डाउन करते हैं mouse की हेल्प से। तो यहाँ से आप प्रेस करोगे तो यहाँ पे डाउन आ जाएगा, लेकिन मुझे यहाँ क्या है, mouse को यूज नहीं करना है, बिना mouse के यूज किए हुए इसको डाउन करना है। तो उसके लिए जो है होता है आपका जो शॉर्ट की है ऑल्ट प्लस डाउन एरो। तो यहाँ पे आपने कर्सर रख दिया, देखिए यहाँ पे कर्सर रख दिया है, आके यहाँ पे आपको अभी प्रेस करना है ऑल्ट प्लस डाउन एरो। तो देखिए मैं प्रेस किया ऑल्ट और डाउन एरो का ऐसे प्रेस किया तो देखिए आपका जो shortcut की ऑटोमेटिक जो इसका एक्सप्लेनेशन हो गया, आ गया। अब यहाँ से आप डाउन की की मदद से यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे लिखा हुआ सेलेक्ट ऑल। सेलेक्ट ऑल जैसे ही आता है आप यहाँ पे स्पेस बटन प्रेस कर दो तो सभी कुछ क्या हो गया, यहाँ पे देखिए डिससेलेक्ट हो गया। क्या प्रेस किया, स्पेस। यहाँ पे मुझे कुछ सेलेक्ट करना है, आपको जो भी सेलेक्ट यहाँ से करना है, साउथ सेलेक्ट करना, जस्ट स्पेस आप प्रेस कर दीजिए। साउथ पे लाके स्पेस प्रेस कीजिए, वे-, वेस्ट भी चाहिए, यहाँ पे भी आप स्पेस प्रेस कीजिए। हटाना है यहाँ से स्पेस प्रेस कीजिए, हट जाएगा। जो भी प्रेस करना है कर दिए। उसके बाद आप एंटर प्रेस करो, देखिए यहाँ पे जो है आपका डेटा शॉर्ट लिस्ट हो गया, यहाँ से फिल्टर हो चुका है।
फिर से हटाना है, दूसरा सेल में सेलेक्ट करना है, देखिए नेम वाइज यहाँ पे सेलेक्ट करना है, फिर से वही ऑल्ट और डाउन एरो प्रेस करेंगे, जो भी सेलेक्ट करना है सेलेक्ट ऑल, स्पेस किया हट गया, इसका डेटा चाहिए, ओके एंटर प्रेस किया, देखिए सेलेक्ट होके आ चुका है। तो किस तरह से हमने फिल्टर का अप्लाई किया विदाउट माउस आपको पता चला। यहाँ पे फिल्टर हटाना है, फिर से आपको क्या प्रेस करना है, ऑल्ट डी एफ एफ, देखिए फिल्टर पूरा हट चुका है। तो आज के वीडियो में हमने क्या सीखा, यहाँ पे विदाउट माउस, माउस का यूज नहीं करना है, आपको फिल्टर लगाना है। क्या प्रेस करना है, ऑल्ट डी एफ एफ। चलिए फिल्टर लग चुका है। शॉर्टलिस्ट करना है, फिल्टर करना है, किसके अनुसार करना है, प्रोडक्ट के अनुसार करना है, ऑल्ट डाउन एरो, ठीक है, यहाँ पे आ चुका है ऑलरेडी। आप यहाँ से सेलेक्ट ऑल को हटाएंगे, ठीक है, स्पेस प्रेस करेंगे सेलेक्ट ऑल में सभी हट जाएगा। अभी जो भी चाहिए एक आइटम, स्पेस प्रेस कीजिए, सेलेक्ट कीजिए, स्पेस प्रेस कीजिए, ठीक है, सेलेक्ट होगा। ओके, तो यहाँ से आप जो भी करेंगे उस लास्ट में एंटर प्रेस कीजिए तो वो जो है फिल्टर हो चुका है। ठीक है, तो ये हम लोग फिल्टर को यूज करके हम लोग शॉर्ट की की हेल्प से फिल्टर का यूज किया, आपको पता चला। तो इसमें जो मैंने मेन यूज किया हूँ और डी एफ एफ जो कि फिल्टर लगाने के लिए, ऑल्ट डी ये एरो को बढ़ाने के लिए और स्पेस जो है सिलेक्शन के लिए। आशा करता हूं कि आपको समझ में आया होगा। फिर भी कुछ डाउट हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखिए, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही और मिलते हैं कुछ न्यू आइडिया न्यू ट्रिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।